कभण्टी हुअग ते दिसरा क्भड़ फायिनल दिवाइनगज सकूल पनाम सोम लुलित स्कूल सबस्कूल तौश जतने बात की रणनीटी अपने स्किल्स की रणनीटी और आगे ही पहले पांज सेकंड मेरे को प्हेर लिया जबके डिवाइन बड़ को अभी खाता खुलना है इस पार क्या खाता खुला है पिल्कुल नहीं खुल पाया जो कि तक्पीर सोम ललिट के साथ गी सिर्फ दो खिलाडी बाकी और अब एक कराउड में भी स्टाइल है मैट पर बच्चों में भी स्टाइल है और गेम में भी स्टाइल है ये खासियत है के बीडी जुनियर्स की सोम ललिट के नाम मुझे लख रहे हैं यहां पर सूपर टैकल की सिच्वेशन है और इसके साथ ही दूसरी बार भी ओल आउट कर दिया यहां के दो बार ओल आउट ही टीम चौदा पॉइंट्स तो प्लेयर जाने के और चार पॉइंट्स ओल आउट के अठारा शून ने वाटर फाइनल इस तरह का होगा शाहिद इसकी कल्बना नहीं किनी कि और पीकेल के लिए भी एक सक्षित बड़ा पास्ता है अठारा शून से और ये तो अब पीकेल का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया नहीं सोम ललिट स्कूल ने तो 19 शून ने के वीडी में एक नया रिकॉर्ड बना हूँ भी क्वाटर फाइनल में ये दूसरा क्वाटर फाइ स्कूल ने बहुत कुछ कर गुजरना होगा विल्कुल चमकतार होगा अगर वो इस मुकाबले को जीतेंगे कि ये बीच वाट वाट सोड ललत स्कूल के पास लेफ्ट और ने ने शेट किया शांदा टैकल मनन रावल इसलिए डिवाइन बड्स के रेडर ने कब से कम बोनस तो लिया और उसके बाद जो लेफ्ट कॉर्णर ने इरिशेट किया था उस टैकल में वो फस गए और यहां डिवाइन बड्स कूल आल आउट की कगार पर और यहां मुश्किल हो सकती है लेकिन बच गए एक भी पॉइंट अब तक नहीं मिल सका है डिवाइन बड्स को तीसरी बार ओल आउट हुए जब भी रेडर को आउट किया है या तो डबल थाय होल्ड या तो डबल अंकल होल्ड शांदार स्किल बढ़िया प्रदेशन सोम लली स्कूल का इस बार राइट कॉर्णर को निशाना बनाया बोनस भी लिया एक पॉइंट भी लिया अपने स्कूर को और मजबूत किया हाई फाई यश शाह ने लगाया है बिलकुल यश शाह ने ये पहला हाई फाई लगाया इसको काबले का पिछले क्वाडर फाइनल में हमने सूपर टेन देखा इस क्वाडर फाइनल में हमने हाई फाइव देखा ये बताता है कि इन बच्चों के अंदर जजबा और जुरूम तहां पहुत चुका है आखिनी रेंड में कमाल कर दिया लेकर जब तक कमाल हुआ तब तक सो गलिफ स्कूल कर चुका था कोई दो राय नहीं शांदार प्रदर्शन दूसरे कौरडर फाइनल में सो मललेट स्कूल का 34-3 से डॉमिनेट किया और सेमी फाइनल में अपनी जगा बना ली है